Passes का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में समझ लेते हैं। Passes का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो पास का प्लूरल यानी बहुवचन होता है Passes, यानी कि एक से ज़्यादा पास को हम Passes कहते हैं। और पास का अर्थ होता है रास्ता, मार्ग, राह, सफलता, उतीर्ण या रुख। इसके अलावा जलडमरूमध्य को भी कई बार पास कहा जाता है। अब ये जलडमरूमध्य क्या चीज़ होती है ये आपको बता देता हूँ। जलडमरूमध्य जो है वो जल संधि को कहा जाता है। और जल संधि क्या होता है, ये ऐसे संकरे मार्ग होते हैं जो दो बड़े जल भागों के बीच में से होते हैं, यानी कि दो जो बड़े जल भाग होते हैं या बड़े भूभाग होते हैं उनके बीच में से जो छोटा पतला सा रास्ता होता है उसको जलडमरूमध्य कहा जाता है। इसके अलावा दर्रे को भी कई बार पास कहा जाता है। दर्रा जो है पहाड़ों के बीच से जो पतला संकरा रास्ता होता है उसको दर्रा कहा जाता है। और इसके साथ साथ जो अनुमति पत्र होता है, यानी कि जैसे आपने देखा होगा कि कई बार कोई कार्यक्रम होता है तो उसमें पास के थ्रू एंट्री होती है, तो वो पास जो होता है वो एक अनुमति पत्र जिसको हिंदी में कह सकते हैं, तो उसको पास कहते हैं। और एक से ज़्यादा इन सब चीज़ों को Passes कहा जाता है, यानी कि चाहे रास्ते हों, मार्ग हों या अनुमति पत्र हों, तो उनको Passes कहते हैं। इसके अलावा Passes जो है वो वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्ब के रूप में पास का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, शी, इट या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग उसके साथ ई एस लगाते हैं, जिससे Passes बनता है। और Passes का अर्थ होता है पास करता है या करती है, या पास होता है या होती है। और पास करने का मतलब होता है चले जाना, पार कर जाना, पारित करना, गुजर जाना, पारित होना, पास करना, यानी कि जैसे हमने क्लास पास की, आपने छठी कक्षा पास की, सातवीं की, बारहवीं की, तो वो पास करना, देना, मर जाना, आगे निकल जाना या नियम प्रचलित करना। तो Passes का मतलब हुआ कि चला जाता है या जाती है, पार कर जाता है या जाती है, पारित करता है या करती है, या इसी तरीके से आगे निकल जाता है या जाती है, या नियम प्रचलित करता है या करती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि एक व्यास एक वृत्त के केंद्र से होकर गुजरता है, तो आप कहेंगे a diameter passes through the centre of a circle. A diameter passes through the centre of a circle. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह ट्रेन या यह रेलगाड़ी कुछ शानदार प्राकृतिक दृश्यों में से गुजरती है, तो आप कहेंगे the train passes through some magnificent scenery. The train passes through some magnificent scenery. या अगर आप ये कहना चाहें कि प्लम्बर का सहायक उसे उपकरण देता है, तो आप कहेंगे the plumber's helper passes him tools. The plumber's helper passes him tools. English में इसको प्लम्बर नहीं बोला जाता है, प्लमर बोला जाता है। इसमें बी भी साइलेंट होता है, यानी कि प्लमर इसको बोलते हैं हम।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।